Churu में गर्मी लगातार खौफनाक होती जा रही है। जिलों में अधिकतम तापमान सैंतालीस से अड़तालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। भीषण गर्मी के बीच चूरू जिले में पानी व्यवस्था पूरी तरह चरमरा गई है। वहीं पूर्व नेता प्रतिपक्ष rajendra rathore ने सीएम bhajanlal sharma को पत्र लिखकर इंदिरा गांधी नहर की रावतसर तकसीम से निर्बाध रूप से पीने के पानी की आपूर्ति सुनिश्चित कराने की मांग की है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं the Nagari news. दरअसल bjp नेता rajendra rathore ने सीएम bhajanlal sharma के नाम एक पत्र लिखा, जिसमें उन्होंने लिखा कि इंदिरा गांधी नहर की रावतसर तकसीम की सफाई और मरम्मत के लिए नहरबंदी कराने से उत्पन्न भयावह जल संकट और जन आक्रोश की ओर आकर्षित कराना चाहूंगा। इंदिरा गांधी नहर से मेरे गृह जिले चूरू सहित प्रदेश के करीब सोलह जिलों में पीने के पानी की आपूर्ति की जाती है। इसी नहर की रावतसर तकसीम में सिल्ट आदि जमा होने के कारण सफाई और मरम्मत कराने के लिए पीने के पानी की आपूर्ति बंद कर देने से किसानों और आमजन में गहरा आक्रोश व्यक्त है। उन्होंने आगे लिखा कि अधीक्षण अभियंता जल संसाधन विभाग व्रत हनुमानगढ़ द्वारा किसानों और जलदाय विभाग को पर्याप्त जल पूर्ति हेतु असमर्थता व्यक्त करते हुए सोलह मई दो हज़ार चौबीस से पच्चीस मई दो हज़ार चौबीस तक रावतसर वितरिका में नहरबंदी कराने की जो सहमति दी गई है वह दुर्भाग्यपूर्ण है। rajendra rathore ने अपने पत्र में आगे लिखा कि मैं आपके संज्ञान में लाना उचित समझता हूं कि इंदिरा गांधी नहर की रावतसर वितरिका की गंधेली हेड से पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की नहर क्रमसना हेडवर्क्स तक स्थापित है, जहां विभाग की सोलह सौ अस्सी एम एल वाटर भंडारण गठित है। नहरबंदी के दौरान विभाग द्वारा क्रमसना हेडवर्क्स से लालनिया तक विभागीय नहर की सफाई करवाई जा चुकी है। वहीं गंदेली हेड से क्रमसना हेडवर्क्स तक विभागीय नहर की सफाई का कार्य प्रगतिरत है। मौजूदा भीषण गर्मी के प्रकोप में जहां एक और आमजन पीने की पानी की बूंद बूंद के लिए परेशान हो रहा है, वहीं दूसरी ओर नहरबंदी के फैसले के बाद जल पूर्ति नहीं होने से आमजन पर पीने के पानी का संकट दोहरी मार दे रहा है। नहरबंदी के कारण पर्याप्त जल पूर्ति नहीं होने से आमजन धरना प्रदर्शन करने को मजबूर है। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहे the Nagari news.